अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आपके दुआ से हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। फ्रेंड तो आज मैं लेकर आई हूँ एक न्यू रेसिपी। तो देखिए, उबला हुआ दो आलू लिए तो आलू को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो फ्रेंड देखिए, आलू को अच्छे से मिक्स कर दिए। तो आलू को मिक्स करने के बाद इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देती हूँ। तो फ्रेंड देखिए, एक कटा हुआ प्याज डाल दिए। फ्रेंड दो हरी मिर्च डाल रही हूँ। मैं ज़्यादा तीखा नहीं बनाती हूँ, इसलिए दो हरी मिर्च डाल दिए हैं। आधा चम्मच चाट मसाला डाल दिए, आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिए हैं, एक चम्मच डाल दिए आमचूर का पाउडर। फ्रेंड स्वाद के अनुसार नमक डाल देती हूँ। तो देखिए स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और फ्रेंड आप लोग को तीखा ज़्यादा पसंद है तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मुझे तीखा नहीं ज़्यादा बनाना है, इसलिए लाल मिर्च नहीं डाली हूँ। फ्रेंड तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। फ्रेंड एक कटोरी गेहूँ का आटा लिए, उसको अच्छे से गूँध लिए। अब इसका दो लोई बना देती हूँ। तो देखिए दो लोई बना लिए। अब इसको अच्छे से बेल लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड इस तरह से बेले हैं तो ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है, तो इसको अच्छे से बेल लिए। अब इसमें टमाटर केचप लगा रही हूँ। माय यूट्यूब फैमिली मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। माय यूट्यूब फैमिली आप लोग वीडियो देखते पर वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड तो आप सबको अगर टमाटर केचप नहीं पसंद है तो नहीं लगाइएगा, इसमें आप हरी चटनी भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद है वो लगाइएगा। तो देखिए इस तरह से लगा लिए। अब इसको अच्छे से फोल्ड कर लेती हूँ। फ्रेंड इस तरह से नाश्ता बनाइएगा तो बाहर से कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा और घर के सामान से ही बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होगा। घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। एक बार आप लोग बना कर देखिएगा, बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये नाश्ता। फ्रेंड तो ये नाश्ता बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और मेहनत भी ज़्यादा नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है बनाने का और टेस्टी भी बन जाता है। तो इस तरह से आप बनाइएगा तो टाइम भी कम लगेगा और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से सबको कट कर लिए हैं। फ्रेंड तो अब इसका घोल तैयार करना है। तो देखिए दो चम्मच मैदा लिए हैं। फ्रेंड इसमें डाल रही हूँ अजवाइन है, कलौंजी है, सौंफ है, सबको डाल दिए हैं। अब इसमें डाल रही हूँ कूटा हुआ लाल मिर्च, तो आधा चम्मच डाले हैं कूटा हुआ लाल मिर्च, तो इसको डाल दिए हैं। अब थोड़ा सा डाल दिए हैं करी पत्ता जिसको कट करके डाल दिए हैं। अब इसमें पानी डाल दिए हैं। पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। फ्रेंड अच्छे से मिक्स कर लिए तो अब इसमें नमक डाल देती हूँ। नमक डाल दिए तो इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो फ्रेंड देखिए अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। फ्रेंड कढ़ाई चढ़ा दिए, तेल गर्म हो गया है। तो अब देखिए नाश्ता को इस घोल में डाल देती हूँ। घोल में डालने के बाद तुरंत इसको निकालना है। निकालने के बाद इसको तेल में डालना है। तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। अब निकाल कर और इसको तेल में डालेंगे। तो एक एक कर कर इस तरह ही डालना है कढ़ाई में। जितना कढ़ाई में जगह है उतना ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, ज़्यादा डालने से चिपक जाएगा। फ्रेंड तो जितना जगह है तो उतना मैं डाल देती हूँ कढ़ाई में नाश्ता को। तो देखिए एक एक करके इस तरह से डालना है।
फ्रेंड देखिए तो सारा नाश्ता को डाल दिए हैं। अब इसको एक मिनट तक अच्छे से पकने देती हूँ, उसके बाद पलटूँगी। तो फ्रेंड देखिए एक मिनट हो चुका है तो इसको अब पलट देती हूँ। फ्रेंड देखिए इसको पलट दिए हैं और देखिए अभी से ही कलर कितना प्यारा आ गया है, देख सकते हैं आप सब, बहुत ही प्यारा कलर आया है। फ्रेंड तो देखिए सारा नाश्ता को इस तरह से पलट दिए हैं। अब इसको एक मिनट तक पकने देती हूँ। फ्रेंड तो देखिए एक मिनट हो चुका है और देखिए नीचे का साइड भी अच्छे से पक चुका है, देख सकते हैं आप सब, कलर बहुत ही प्यारा आया है, देख सकते हैं आप सब कितना प्यारा कलर आया है। तो सबको इस तरह से मैं पलट देती हूँ और अब इसको अलट पलट कर कर निकाल लूँगी क्योंकि नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। और देखिए बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है, देख सकते हैं आप सब, देखने से ही पता चल रहा होगा आपको कि बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना है। फ्रेंड तो देखिए आपको पास से दिखाती हूँ कितना प्यारा कलर आया है। तो फ्रेंड जो भी बचा हुआ नाश्ता था तो वो अब डाल दिए कढ़ाई में। तो देखिए इसको भी अच्छी तरह से पका लेती हूँ। फ्रेंड तो मेरी रेसिपी कैसी लगती है आप सबको तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड तो देखिए टेस्टी और चटपटा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। तो आज के ब्लॉग को एंड करती हूँ, अगले ब्लॉग में मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।